तो जैसा कि सब लोग मैं से पूछ रहें थे कार का जो एरबैक होता है वो फटने के बाद कैसे होता है या फटना का एक्सपिरियंस क्या होता है तो मैं लाइफ तो नहीं बता सकता बर्ट यहां पर फटने के बाद कैसे दिखता है मैं आपको बता सकता हूँ यह रिसेंडली गाड़ी हमारे पास जो आई थी एक्सिडेंट होकर देख सकते हैं आप पुरी टोटल लास पुरी चिन्यां गड़ दिया गाड़ी दोवे के थंबे को मारा पुरा इंजन निचे दिख रहा है आपको यह रेडियेटर फैन यहां पर आ चुका है पुरा नीचे लटकने पर अगर किसी को एक्सास फैन की जवत है तो मुसे कॉंट्रैक्ट करें कि तरफ पुस्टम दिखाएंगे आपको ड्राइवर साइट का एरबैक दरवाला भी निको रहा रहा है तो जैसे कि देख सकते हैं आपको पता है हारन में एरबैक होता है यहां से जो हारन का होता है यह फटके सीधा यहां से निकलता है और ड्राइवर के मुझ पर मारता है इससे ड्राइवर कुछ हद तक बच जाता है और यह बहुत पार से खुलता है इसलिए इसकी विमार लगती है और यहां पर देख सकते हैं बाजु का जब एक्सिडेंट हुआ तो पता चला कि लॉंडे लपाटों के साथ जा रहा था आपकी उमर का लॉंडा था वो और पता लागे बाजो जलॉंडा बढ़ा था वो टांग यहां पर रखके बढ़ हवा था जैसा ही एरबैक खुला इतनी फोर्ड से खुला कि इसकी टांग की हड़ी टूड गई यहां पर अंदर होता एरबैक यह फटके निकला है देख सकते हैं आप एरबैक की पावर इतना गाड़ी भी बहुत चुनिया हो गई इसलिए मैं कहता हूं सेफ ड्राइब कीजिए